आदरणीय प्रियंका जी, उपस्थित सारे Congress Party के सीनियर नेता, प्रेस के मेरे भाइयों बहनों, 2019 में जब मैं चुन के लोकसभा गया, उसके बाद से हम देखते आ रहे हैं कि एक के बाद एक क्या हो रहा है। पहले अमित शाह जी आए, कश्मीर को तोड़ के दो यूनियन टेरिटरी कर दिए। फिर कुछ महीनों के बाद सीएए एनआरसी लेके आए। एंड मुझे अभी भी याद है जब अमित शाह जी ने ये चैलेंज करके हम लोग को बोला कि क्रोनोलॉजी समझो। फिर लेबर कोड्स लेके आए, फिर किसानों का काला कानून लेके आए। 700 से ज्यादा किसानों के सैक्रिफाइस के बाद उनको मजबूरन लौटाना पड़ा, वो कानून वापस लेना पड़ा। अभी Agnipath scheme लेके आए हैं। मुझे समझ में नहीं आता मोदी जी एक के बाद एक क्यों ऐसे कानून लेके आ रहे हैं जिसको जनता विरोध करती आ रही है। और ये 2019 के बाद नहीं है, उससे पहले भी डिमोनेटाइजेशन लेके आए थे, जीएसटी लेके आए थे, कोरोना का वो लॉकडाउन। एक ही बात समझ में आता है कि मोदी जी हर एक इंस्टीट्यूशन को कब्जा करना चाहते हैं, हर एक इंस्टीट्यूशन कब्जा करना चाहते हैं। आर्म्ड फोर्सेस ऐसा इंस्टीट्यूट है जो अभी तक उनके हाथ में नहीं पड़ा है, तो उसको तोड़ने के लिए मोदी जी ये कानून लेके आए, अग्निपथ पॉलिसी लेके आए। और मेरे सम्मानीय साथी ये कह रहे थे प्रधानमंत्री चर्चा नहीं किए पब्लिक से, स्पेशलिस्ट से, पार्लियामेंट से। मैं आपको यकीन के साथ बोलता हूं, वो ना ही आर्म्ड फोर्सेस के चीफ से किए होंगे, ना ही राजनाथ सिंह से भी किए होंगे। ये मोदी जी अकेले डिसीजन लेते आ रहे हैं। ये बहुत बड़ा खेल खेल रहे हैं मोदी जी। भारत में युवा ऐसे ही पीड़ित में है, बेरोज-, बेरोजगारी हाईएस्ट है 45 साल में, 45 साल में। जब भी मैं क्षेत्र में जाता हूं, इंजीनियर्स पढ़े हैं ऐसे लोग बोलते हैं पत्थर फेंको किसी जानवर को लगेगा या बेरोजगार इंजीनियर को लगेगा। इसमें आप आर्म्ड फोर्सेस में लेके आए हैं जिसमें ठेकेदारी करना चाहते हैं। 4 साल के बाद जो ट्रेंड युवा होंगे उन्हें हथियार चलाना भी आता होगा, गोली खाना भी आता होगा, गोली मारना भी आता होगा। आप सोचिए, ये 75% युवा उस वक्त अगर नौकरी नहीं मिला तो वो फिर से अगर आंदोलन करेंगे तो ये हिंसापूर्वक आंदोलन होगा जो आप रोक नहीं पाओगे। लेकिन ये तानाशाही का सरकार प्राइवेटाइजेशन करके हम आदिवासी आरक्षण भी खत्म करना चाहते हैं, एक एक इंस्टीट्यूशन को बेचना चाहते हैं। ये कभी रुकेंगे नहीं। लेकिन Congress Party, हमारे नेता श्रीमती सोनिया गांधी, राहुल जी, प्रियंका जी के नेतृत्व में हम ये कसम खाते हैं, संसद से लेकर सड़क तक लड़ेंगे। मोदी जी, आपका ये जो मंशा है हर एक इंस्टीट्यूशन कब्जा करने का, जो आपका सपना कभी पूरा नहीं होने देंगे। 2024 में जनता तो आपको जवाब देगी ही देगी, लेकिन मैं यकीन से बोलता हूं आपको ये कानून वापस लेना पड़ेगा। माफी वीर होगे और निरंतर आप ये कानून वापस लोगे। यही बोल के मैं अपने पार्टी को फिर से बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं। आज इस मुश्किल की घड़ी में हम युवा के साथ खड़े हैं, उनको आश्वासन दे रहे हैं, उनकी लड़ाई हम लड़ते रहेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया।